हाइ गाइज वेल όkomोम ठीकेशन वेव सकसेस्मेच उप्र क्लांट किंड़ं पार्ट सु आज की इस वीडियो में हम पढ़ने अल्ग के बारे में मेन हमारा जो फोक्स फोकस है वह इस पूरे वीडियो में हैं। लास वीडियो में आपको सारा समझाया था कि जितनी भी क्लासिफिकेशन्स थी हमने सब के बार में पढ़ा था what is chemo taxonomy, what is numerical taxonomy, modern classification, historical classification जिसने भी नहीं देखी हमने playlist description में दे रखिया अब वहाँ पे जाके देख सकते हैं इस पूरे chapter की playlist so यहां start करते हैं so plant kingdom में हमने देखा था कि दो तरीकों से हमने plant kingdom के बार में पढ़ने के लिए उसको distribute किया था first one was cryptogammy यहां पे जो था cryptogamms था जिसका मतलब था कि जो plants थे वो seedless थे और नहीं वो flowering शो करते थे यह हमने टेबल में पढ़ा था ठीक है और फिर इसके parts मैंने आपको बताए थे कि तीन parts में इसको distribute किया था first one was thelophyta and thelophyta जिसका जो आज इस वीडियो में हमारा जो main focus है वो है हमारा thelophyta के ऊपर जिसके अंडर वो जो divided हुआ था sub divided हुआ था algae में, fungi में and lichens के अंदर ठीक है तो कुछ जो आप बोल रहे हैं मैंने last time भी आपको बताए था कि fungi यहां plant kingdom में कर क्या रहा है वो मैंने आपको reason मैंने अपनी last videos में बताए था ठीक है तो यह जो plant kingdom है एक और बार बताती हूं कि इस plant kingdom को दो तरीकों से बाटा गया सबसे पहले इन्होंने यह कहा कि ऐसे plants होते हैं कि वो seeds नहीं produce करते और नहीं उनके अंदर flowering देखने को मिलती है और दूसरा spermetophyta इसी का उल्टा कि ऐसे plants जिनके अंदर seeds देखने को मिलते हैं और वो flowering भी show करते हैं जिन्हें हमने fenrogams का ठीक है इन्हें हमने further divide किया gymnosperm angiosperm में जिसे angiosperm को भी हमने further divide किया monocotyledons और dicotyledons लेकिन यहां पर हमारा main focus है algae के उपर यहां पर ठीक है so cryptograms में हमने thelophyta देखा bryophyta देखेंगे bryophyta के अंदर वो plants आ जाते हैं जिनके अंदर ना ही leaves ना ही मतला कोई particular plants के अंदर आप देखके नहीं बता सकते कि क्योंकि उसकी ना ही roots होती है ना ही stem होता है कोई particular उसका जो structure होता है किसी plant का वो वैसा बिल्कुल नहीं होता bryophytes में ऐसा देखा गया है but teridophyte में plants के अंदर particular stem leaf roots सब देखी गई है तो अब भी basic यह जो था यह मैंने आपको बस उपर उपर से बताया लेकिन इसके उपर बहुत detail में है इनके gametes formation कैसी होती है यह कैसे reproduce करते हैं तो सबसे पहले हम algae के reproduction asexual reproduction और इसका sexual reproduction इस सब के बारे में हम पढ़ेंगे so let's start with the algae so सबसे पहले इसे थेलोफाइटा group के अंदर क्यों रखा गया थेलोफाइटा का मतलब क्या है वो मैं आपको बताना चाहूँ नहीं now it embraces the most primitive and simple of all plants थेलो का मतलब होता है एक तरीके से यहां पर थैलस इस words से मिलके बनाया थैलस का मतलब होता है no differentiation ठेक है so no differentiation या फिर आप कह सकते हो undifferentiated part of a plant जिसके अंदर ऐसा structure जो बिलकुल थैलस का मतलब मतलब ऐसा कुछ जो बिलकुल ऐसा हो कुछ structure जो बिलकुल plain surface simple structure किसी प्लान का बिलकुल simple structure कोई भी plant के अंदर roots की modification नहीं stem की modification नहीं, leaves की modification नहीं, तो एक तरीके का undifferentiated structure, ठीक है, now, So, undifferentiated structure को हम क्या बोलते हैं, thallus, so, the plant body is either unicellular या फिर multicellular thallus, अब इस पे आप confuse मन्त होएगा कि वो unicellular है या multicellular, thallus कैसा भी हो सकता है, unicellular भी हो सकता है, और multicellular भी हो सकता है, So, पहले हम देखते हैं थैलोफाइटा के characteristics, तो क्या ऐसे characteristics होते हैं थैलोफाइटा के, जिन्हें देखके हम algae को इस category के अंदर डालते हैं, तो वो है they are usually found in moist or wet places, it means aquatic habitat, तो जब भी भी आप देखना, आपको हमेशा जो algies होंगी, वो aquatic जो environment होता, उनका habitat होता, वहाँ पर पाई आपको दिखने में मिलेंगी, and this is due to the absence of true roots, इनके पास कोई true roots नहीं होती है, इसलिए तो ये float कर पाती है, ठीक है, क्योंकि for example, अगर land है, तो land पर ये obviously float नहीं कर सकते, अगर इनके पास roots होंगी, तो ये land के अंदर क्या करते हैं, encourage कर देते हैं roots को, जिसके वज़े से इनके पास कोई roots ही नहीं है, तो पानी के उपर ये easily float कर पाते हैं, और survive कर पाते हैं, so just because of absence of true roots नहीं है, इनके पास कोई vascular system नहीं है, tissue ही नहीं है, मतलब ना ही phloem है, ना ही xylem है, कि उपर वो अपना water transport कर सके, या फिर कहीं पर food है, तो वो उसे वहाँ से transport कर सके, तो ऐस कुछ भी नहीं है, so there is vascular tissue, कुछ जो vascular tissue है, that is needed to transport water, this is due to the absence of true roots, नहीं true roots है, नहीं vascular tissues है, जो कि पानी के transport को करने में चाहिए होता है, इसलिए ये पूरे, जो भी है, plants, ये हमेशा aquatic में ही पाय जाते हैं, तो इनके अगर कभी किसी चीज की नीड होती है, पानी से, तो वो direct महां से ले लेते हैं, क्योंकि इनके पास कोई transport का system नहीं है, इनकी body के अंदर, next is and minerals also, obviously, क्योंकि कैसे ये transport करेंगे, ये autotropic होते हैं, nature के अंदर, ये खुद अपना photosynthesis के थूपना खाना प्रिपैर करते हैं, food प्रिपैर करते हैं, and most members in this group manufacture their own food, we all know that, and reserve food जो होता है, जब ये खाना बना लेते हैं, तो उसको किस form में रखना, मतलब अगर आपने खाना खाया है, तो वो आपकी body में किस form में store होता है, आपकी body में किस form में, जैसे हमारे जो body होती है, हम बोलते हैं, कि जितना भी आपने खाना खाते हैं, तो ATP वो उसकी ATP बन जाती है, और हमारी body में वो स्टोर हो जाती है similarly plants के अंदर जैसे कि थेलोफाइटा के अंदर जितने भी plants है वो अपना खाना reserve food जो होता है वो generally starch की form में रखते हैं ठीक है तो यह था हमारा थेलोफाइटा का छोटा सा discussion में आपको बताना चाहती थी हापे क्योंकि हमारी इतना नीदे रखा बट स्टिल मैं आपको बता रही हूं तो थेलोफाइटा इस ट्रडिशनली डिवाइडे इंटो चार ग्रूप में इसको बाटा गया है अल्गे जो जिसे हम डीटेल में अभी पढ़ने वाले हैं फंजाए बैक्टीरिया और लाइकर्स इन सभी को इन्हों को यहां पर दिखाना चाहती हूं यह हमारी NCIT में दे रखा है ठीक है दिस इस एंग्जाम्पल ओफ थेलोफाइटा जिसकी आप देख सकते हैं कि ना ही इसके पास कोई रूट है ठीक है ना ही लीवस आपको दिख रहे हैं इस सिंपल स्ट्ट्चर है बिलकुल थैलस इसे हम बोलते हैं थैलोफाइटा एक तरीके का एक्जाम्पल है यह कहा गया है इसे यह है प्लांट किंग्डम के अंदर ही लेकिन ऐसे जब भी आपको प्लांट दिखेंगे जिनके ना ही रूट्स होंगी ना ही लीवस का पता लग रहा होगा ना ही स्टेम का पता लग रहा होगा उन्हें हम इस category के अंदर रख देते हैं, आपको बिल्कुल confused होने की जरूरत नहीं है ठीक है, इसका example या फिर इसे हम कहते क्या है इसे हम बोलते हैं Porphyra This is an example of Porphyra ठीक है, now algae, अब the branch of biology who study algae is called phycology, तो जो भी biology, मतलब हमारी जो study है, हम bio के अंदर जब भी किसी भी particular चीज के बारे में पढ़ते हैं For example, अगर हम fungi के बारे में पढ़ते हैं, तो उसे हम mycology का नाम देते हैं algae के बारे में पढ़ते हैं, तो हम उसे phycology का नाम देते हैं, ठीक है तो ये एक branch होती है biology की जब भी आप किसी algae algae के बारे में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो उस branch जो science की जो branch है या फिर biology की जो branch है, उसे हम क्या बोलते हैं, phycology अब characteristics क्या है algae के वही होंगे, जो mostly मतलब thallophyta की group के अंदर आते हैं, बट जो particular algae के क्या function है, वो मैं आपको बताना चाहूंगी सो they are cosmopolitan they are cosmopolitan in nature मतलब कि ये हर जगा पाए जाते हैं, ponds में rivers में, lakes में, oceans में जैसा कि मैंने आप भी आपको बीछे बताय था कि ये एक तरीके का aquatic environment ढूनते हैं हमेशा, तो जहां पे भी in aquatic environment मिलता है, ये वहीं पे ही grow होना start हो जाते हैं there are some unicellular algae present in our environment जैसे की chlamydon, जो हमारा chlamydomonas होता है, वो एक तरीके का unicellular organism है, जो जिसकी मैं picture आपको show करना चाहूंगी हाँ पे, ठीक है this is chlamydomonas ठीक है, इसके पास यहाँ पे दो flagellas present है, and there are some form जो colonial algaes होते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, छोटी-छोटी colonies होती है algae की, वो साथ में interconnect होके, एक बहुत-बड़ा group सा बना लेती है ठीक है, and जब ये group formation हो जाती है, तो उससे हम क्या बोलते हैं they are called wall walks, ठीक है ये किस में आता है, wall walks के अंदर, तो ये है, जब भी भी मैं आपके इसके picture दिखाती हूँ, ये रहा so, ये छोटी-छोटी colonies जो है, daughter colonies हो गई है parent colony है, इसी के अंदर daughter colony भी बनना स्टार्ट हो गई है, ये example है हमारा wall walks का, ठीक है और ये है हमारा chlamydomonasca, तो ये एक तरीके का unicellular, मतलब एक ही cell है जिसके अंदर, जो मैंने बता है, आपको flagella दिख रहा है, बीच में nucleus दिख रहा है, ये हमारा colonial algae है, जिसके अंदर बहुत सारी छोटी-छोटी interconnected algaes हैं, हैं तो योटी-छोटी unicellular algaes मिलके interconnect हो गई है, और एक structure बनाती है, पूरा intervene करके उनको जिसका नाम दिया, उन्होंने wall box, ठीक है, नाउ, इन algaes को thallophyta के अंदर डालने का main reason था, सबको समझा गया होगा कि just because, इनकी जो differentiation है, ठीक है, इनकी जो structure है, algae का, जो body का structure है, वो क्या ऐसा है, thallus जिसका मतलब होता है, undifferentiation plant body, they do not show any differentiation into roots, stem and leaves, कुछ भी इनके अंदर differentiation शो नहीं होता, कभी आप algaes देखना, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये भी एक तरीके का algae है, लेकिन इसके अंदर कोई differentiation ही नहीं है, ना ही कोई leaves दिख रही है आपको, ना ही stem, ना ही branches, कुछ भी नहीं, ये भी एक तरीके का algae है, ठीक है, चुट-चुटी algaes मिलके साथ में इनने एक colony form कर ली है, लेकिन इसके अंदर भी plant kingdom होने, plant kingdom के अंदर होते हुए भी इसके पास कोई plant जैसे features नहीं है, इनके पास कोई characteristics नहीं है, इसलिए इनको ठैलफाइटा group में डाला गया, क्योंकि ये no differentiation शो करते हैं, कोई differentiation नहीं होती, ना ही roots की, ना ही stem की, ना ही leaves की, ठीक है so I hope आपको ये वाला topic clear हो गया हो, you guys can follow us on instagram, जिसको भी कोई problem है, हमें instagram पे आप direct message कर सकते हैं and हमारी एक website है educationwave.in नाम से आप वहाँ पे visit करें वहाँ पे हमने notes proper, हर chapter की playlist आपको वहाँ पे direct मिल जाएगी so please guys do visit our website educationwave.in follow us on instagram www.educationwave के नाम से हमारा account है, वहाँ पे visit करें and you can follow us on facebook also educationwave official के नाम से, जिसने भी subscribe नहीं किया, please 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 subscribe us, like and comment also, thank you so much